Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. Friends, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है आपके लिए, गुड न्यूज़ है, जो कि मैं आपको स्टार्टिंग से बोल रही थी कि बहुत ज़्यादा होपलेस मत होइए। जैसे जैसे इलेक्शन पास में आएंगे कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। लेकिन वही है, ट्रस्ट करने वाली बात है और कुछ भी जो भी सिचुएशन होती है ना, वो एक्सपीरियंसेस से होती है। पास्ट एक्सपीरियंसेस जो हमने देखे हैं जिस तरीके से, तो मैं हमेशा से फॉलो कर रही हूँ ये सारी वैकेंसीज़, तो उसके आधार पे, उसके बेस पे बताया जा सकता है कि आगे पॉसिबिलिटी क्या है। अभी विद प्रूफ मैं आपको कुछ दिखाऊंगी, हो सकता है आपने वो न्यूज़ पहले देख ली हो, पेपर की कटिंग मैं आपको दिखाऊंगी और उसी सारे पॉइंट्स पे हम बात करेंगे जिसमें कि LT GRADE NOTIFICATION भी इंक्लूडेड है और TGT PGT के एग्ज़ाम डेट भी इंक्लूडेड है। तो इन सारे पॉइंट्स पे हम चर्चा करेंगे। साथ ही जीएस ऐड होगा या नहीं होगा, नया पैटर्न पुराना पैटर्न, बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं। इश्यूज तो नहीं बोलूँगी लेकिन क्वेश्चंस हैं। बाकी ये है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको विश्वास हो जाएगा कि हाँ, हमें हमेशा होपफुल रहना चाहिए। तो आइए देखते हैं कि वो न्यूज़ क्या है। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि ये न्यूज़ निकल के आ रही है कि फरवरी में सक्रिय हो जाएगा नया आयोग। सारी चीज़ें नए आयोग पे ही टिकी हुई थी, क्योंकि ये तो पहले ही घोषित हो गया था कि जो भी भर्तियां हैं वो नए आयोग के थ्रू ही होंगी। अब आगे से अध्यक्ष एवं सदस्य की नियुक्ति के लिए आवेदनों की स्क्रीनिंग शुरू स्क्रीनिंग शुरू हो चुकी है। ऑलमोस्ट 90% जो आपका प्रोसेस था वो कंप्लीट हो ही चुका था और जो बाकी है वो ये आपके सामने है। दूसरी बात ये है कि इसके अंदर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे, उन पे आप ध्यान दीजिएगा, जिससे कि आपको विश्वास हो जाएगा कि वाकई में अब आपको पढ़ाई में ढील नहीं देनी चाहिए। वो ये है कि यहाँ से आप देख सकते हैं, नए आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए आवेदनों की स्क्रीनिंग की प्रक्रिया इसी माह के अंत या फरवरी की शुरुआत से ही पूरी हो जाएगी। इसके बाद पैनल तैयार कर शासन को भेजा जाएगा और उसी पैनल से आयोग के एक अध्यक्ष और 12 सदस्यों वाली प्रोसेसिंग है वो पूरी हो जाएगी। उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों के अनुसार फरवरी में आयोग के गठन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। अभी किसी भी नई भर्ती का अधियाचन तैयार नहीं किया गया है। पहले पूर्व में जारी विज्ञापनों के तहत भर्ती प्रक्रिया पूरी की जाएगी। मतलब कि जो पहले, जैसे कि आपका TGT PGT पहले है, असिस्टेंट प्रोफेसर, ये सब पहले ही इसके नोटिफिकेशन आ चुके हैं, तो पहले इनको फोकस किया जाएगा, पहले इनको कंप्लीट किया जाएगा। नया कोई अधियाचन तैयार किया नहीं गया है। This is very important point. आयोग के सक्रिय होते ही अशासकीय महाविद्यालयों और शासकीय महाविद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए परीक्षा की तिथि घोषित कर दी जाएगी।
मतलब कि अब आपकी डेट आसपास ही है, अंदाज़ा आप लगा सकते हो। कल ही जो आपका चुनाव आयोग है वहाँ से भी एक नोटिस मिला था, एक लेटर आया था जिस पे काफ़ी सारे वीडियोस भी आप लोगों ने देखे और मेरे पास में मैसेज भी किया आपने, और उस पर मैंने इसीलिए कोई वीडियो नहीं बनाया क्योंकि वो एक बहुत ही नेगेटिव एस्पेक्ट हो जाता, क्योंकि एक घंटे के अंदर अंदर ये खबर फैल गई कि अब कोई भर्ती नहीं होगी, कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, अब एकदम ना के बराबर उम्मीद है, अब कुछ नहीं होगा, और ये पूरी नेगेटिव चीज़ों से भरपूर थी। इसलिए मैंने इस पर बनाया नहीं वीडियो, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं तब भी लग रहा था, कल भी यही चीज़ लग रही थी कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता है और भर्तियां तो होगी चुनाव के पहले, कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव आपको देखने को मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना मिले, क्योंकि आज से पहले भी ये चीज़ें देखी गई है कि जैसे जैसे चुनाव पास में आते हैं काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलती है, जिसकी प्रिपरेशन स्ट्रांग रहती है। देखिए इंसान को काफ़ी प्रैक्टिकल होना चाहिए, आप सरकार के काम में इंटरफेयर नहीं कर सकते, बट the fact is कि जो चीज़ें जिस तरीके से चल रही हैं प्रैक्टिकली आप उस पर फोकस करके अपनी एक स्ट्रैटेजी, अपना एक प्लानर बना के उसके अकॉर्डिंगली वर्क तो कर सकते हो ना। और जो उस प्लान पे वर्क करता है, जो प्लान बनाता है, वही सक्सेसफुल भी होता है और उसका सिलेक्शन भी होता है। तो यहाँ से ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब आप कह सकते हो हंड्रेड परसेंट कि आपका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि इसमें दोनों पॉइंट मेंशन कर दिए गए हैं कि जो लंबित भर्तियां हैं पहले उस पर काम होगा, नया कोई अधियाचन तैयार नहीं किया जा रहा है, प्लस बहुत ही जल्द आपकी तिथि जारी कर दी जाएगी, वो लास्ट में दिया हुआ है। आप देख सकते हो ये लाइन की तिथि घोषित कर दी जाएगी और फरवरी में सक्रिय आपका आयोग नया हो जाएगा और फर्स्ट वीक के आ, मतलब आसपास ये चीज़ें सारी पूरी हो जाएगी, तो उसी के आसपास आपकी डेट भी घोषित होगी। क्योंकि शुरू से मैं आपको यही चीज़ बता रही थी कि आपके चुनाव से पहले ये पूरा हो जाएगा और जैसे ही चुनाव जैसे ही आपका ये नया आयोग गठित होता है, तुरंत सक्रिय होते ही सबसे पहले आपका टीजीटी, पीजीटी और असिस्टेंट प्रोफेसर इस पे फोकस किया जाएगा। तो अब मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल भी ढील नहीं देनी चाहिए, कोई लूज एंड नहीं छोड़ना चाहिए। कितनी भी प्रिपरेशन आपने कर रखी हो, कितने भी टाइम से कर रहे हो, लेकिन लास्ट टाइम पे अगर आप उसको रिवाइज नहीं करते हो तो all will be in vain. जितना ज़्यादा रिविजन आपके सिलेक्शन के चांसेस उतने ज़्यादा। अब बात करते हैं आपकी एलटी ग्रेड की। तो एलटी ग्रेड के नोटिफिकेशन के बारे में मैं यही कहूँगी कि ये लोक सेवा आयोग का है और ये नोटिफिकेशन ज़रूर आएगा। अभी तक तो मैं यही बोल रही हूँ आपको कि आपको ये नोटिफिकेशन ज़रूर देखने को मिलेगा। एग्ज़ाम का अभी कुछ नहीं कह सकते, कुछ सिनेरियो थोड़ा सा क्लियर होने दीजिए, लेकिन इसका नोटिफिकेशन आएगा। If you are preparing for LT grade and GIC, देन प्लीज़ उसको अच्छे से तैयार करिए और आप प्रिपरेशन बिल्कुल जारी रखिए। ये मत सोचिए कि एग्ज़ाम नहीं होगा। Instead of scrolling all the videos every time आप अपने प्रिपरेशन पे फोकस करो, क्योंकि चीज़ें अब क्लियर हो गई हैं, आपके सामने है। अब इसी न्यूज़ को आप चाहे 500 बार देखो, चाहे अलग-अलग तरीके से देखो, बात वही निकल के आएगी। बीइंग प्रैक्टिकल आपका एग्ज़ाम होने वाला है और जिसने बहुत अच्छी तैयारी कर रखी है सिलेक्शन भी उसी का होने वाला है। सीटें बहुत ज़्यादा नहीं है, ये ऑलरेडी आपको पता है। LT GRADE का जो कंफर्मेशन है आएगा, प्रिपरेशन आप करिए। आज भी मैं यही कह रही हूँ कि इसका नोटिफिकेशन आएगा चुनाव से पहले पहले, लेकिन इसका एग्ज़ाम के बारे में अभी कुछ भी क्लियर नहीं कह सकते। हाँ ये है कि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा कि खिंच गई तीन साल, चार साल और दो साल, तो वो चीज़ नहीं होगी। आपको पता है बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं जीएस की। एक बात आप क्रिस्टल क्लियर समझ लो, पुराना जो पैटर्न है, मतलब कि जो पुराने नोटिफिकेशन पे भर्तियाँ ऑलरेडी निकल चुकी हैं, रिलीज़ हो चुकी हैं, जैसे कि आपकी टीजीटी पीजीटी है, उसमें जीएस नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट उसमें जीएस नहीं आएगा और नहीं आना चाहिए। बाकी तो देखिए सामने कुछ आएगा तो आपसे शेयर होगा ही, लेकिन उसमें जीएस नहीं आएगा, क्योंकि इतने टाइम से जो एस्पिरेंट्स हैं तैयारी भी बिना जीएस के ही करते आ रहे हैं और नोटिफिकेशन में उस टाइम ऐसा कुछ भी नहीं था। और अब अमेंडमेंट होने के चांसेस ना के बराबर हैं, क्योंकि इतना ऑल ऑफ सडन कुछ भी चेंज नहीं होता। हाँ ये है नई वैकेंसी आनी है तो वो सत्ताईस वाले चुनाव को ध्यान में रखते हुए होगी, तो जो नई वैकेंसी आएगी उसके अंदर आपको जीएस श्योरली मिलेगी, तो उसके लिए आप प्रिपरेशंस कर सकते हो। बाकी LT GRADE में तो ऑलरेडी आती ही है जीएस, और होपफुली मतलब उसका पैटर्न भी चेंज हो गया है, जहाँ तक खबर है कि उसका पैटर्न भी चेंज हो गया है और मेरे ख्याल से आपको नए पैटर्न पे ही एग्ज़ाम मिलेगा। लेकिन सब्जेक्टिव पार्ट वही रहता है, अपने सब्जेक्टिव पार्ट को स्ट्रॉन्ग करिए, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। शेक्सपियर शेक्सपियर ही रहेंगे, वर्ड्सवर्थ ने जो रचना कर दी वो वर्ड्सवर्थ की ही पोएम्स रहेंगी और किसी की चेंज नहीं होने वाली है, तो वो चीज़ें तो वही रहेगी, तो उस पर आप फोकस करो। Side by side you can go for GS, उसको भी आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। आई होप आपके क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे और अब आपको प्रूफ भी मिल गया होगा। Thank you so much for watching and giving your precious time. And yes, if you have any of the question related to these vacancies, then please do comment in comment box. Thank you.